हवे मीशन मून अंगे चंद्रयान त्रण ना लौंचिंग पर वड़ाप्रथा नरेंद्र मोदी ये विदेशनी धर्ती उपर थी आप्यू निवेदन कहिँ के आजे समगर विश्वनी नजर्चे भारत पर स्री हरी कोटा थी अईति हासिक लौंचिंग करवावा आउशे फ्रांस नी धर्ती पर थी चंद्रयान त्रोण पर बोल्या वड़ाप्रथा नरेंद्र मोदी स्पेस सेक्टर मा अनेक संभावनाव होवानी बात पन वड़ाप्रथा शुरिये करी आजे इसरो लौंच करशे चंद्रयान त्रोण स्री हरी कोटा थी बपोरे बैव आगे दे पांतरीस मिनिटे लौंचिंग कराशे LVM त्रोण रोकेट थी अंतरिक्ष मा छोडा शे जे 24 थी 25 ओगस्टे चंद्र पर लैंडिंग था शे इसरो द्वारा सौफ्ट लैंडिंग करवामा आव शे चंद्र पर राष्टर द्वज फरकावनार चोथो देश बंसे भारत चंद्र थी लैंडिंड रोवर तीरंगा साथे सेल्फी मोकल शे चंद्र यान त्रण ना प्रक्षपणने लईने समग्र देश अने देश ने जनता उत्साहित चे चंद्र ना दक्षन रोव पर लैंडिंग नी तैयारी चंद्र यान त्रण ना लईने आजे समग्र देश ने देश ने जनता उत्साहित चे तैर विद्यार थियो माँ पर एक अनेरू आकर्षण ने उत्सा जोवाब मडी रहो चे जानी शू हार्दी अब्रिसते जोडाई चुक्या चे हार्दी आप शाडा खाते उपस्तित चो शाडा ना विद्यार थियो माँ पर एक आ जे उपलब्धी भारत देश हासल करवा जै रहो चे तेने लएने केवो उत्सा शू तेवरा निवेदन सामिय आवी रहा चे जागरूती चोकस्ती आजे एक महत्व पूर्ण दिवस गणी शकाय कारण के चंद्रयान 3 चे के जी भारत वारा लॉंच करवामा आवशे बपोरी लगवग अटी वाग्यानों समय चे ने तेने लएने समक्र देश चे ते उत्साही चे परन्तु साथे-साथे विद्यार्थियों चे तेलोको माँ पन एक अलग ज उत्सा चे ते जोआमनी रहा चे ते लोको अत्यारे भगवारन ने प्रेकरी रहा चे के चंद्रयान 3 नू लॉंचिंग चे ते सफ़ल रहे अबाद जे भारत चे थे हवे आकलब मा सामिल थवा जए रहे हुचे, विद्यार्थियों पासे थी जानिये ते लो को शू विचारी रहा चे चंद्रयान 3 ना लाँचिंग ने लाइने, क्या सोच रहे हो, चंद्रयान 3 लाँचिंग हो रहा है, क्या आपकी अभी प्राय है? अब क्या सोच रहे हो, क्या होगा मतलब क्या प्रेक रहे हो? हम यही प्रातना करना चाहते है, कि वो डंग से चंद्र तक पहुंच सके, और वहाँ पर सफलता पूर्वक साउथ पोल पर आजाए, और हमें बहुत सारी इंफोर्मेशन दे, जिससे भारत स्पेस अभ्यान में प्रगती करे. चावरुटी, एक नानो विद्यार थी छे, कि जेपन अत्यारे महताजी नी पूजा करी रहे हो छे, कि चंद्रयायन 3 नो सफल लॉंचिंग थाए, आप क्या सोच रहे हो, चंद्रयायन 3 की लॉंचिंग है, क्या सोच रहे हो उसके बार? एक्चली मैं सोच रहा हूँ कि वो काश हमारे चांद में, साउथ पूल में ऐसे ही लैंड हो जाए और ऐसे ही उसका सफलतर में करते जाए और वहाँ पर ही अच्छा से लैंड हो जाए. आज एक बहुत इंपॉर्टन दे है, क्या सोच रहे हो चंद्रयायन के बारे में और जो प्रे कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो? आज एंडीयन में बहुत प्राउड हो कि इसनों ने यह नया मॉडल लांच किया है, हम मून के इंवारमेंट के बारे में और जान पाएंगे and that is really good, हम मून के सॉफसे से बारे में जान पाएंगे, वील नौ अबट इस वाटर और नौट और मून के सॉदरन सॉफसे के बार तोच्र उसके बारे में? काफी एकशिटमेंट, and as the youth of the nation, it feels good to know that Israel has been progressing a lot, and as known की मुन का साउथ पोल वारा साइड जुए इस्वेरी कॉमेक्स, and it is very hard to land there, but Israel has been trying, and as it is said की 24th or 25th August पि लांडिंगो गी, so as the youth, we are very excited की लांडिंगो, and we finally get a chance to see the South Pole. USA, China, Russia, और अब इंडिया का नंबर है, कितना एक्साइमेंट है? So Chandriyan 3 is going to be a major milestone for Indian Space Program. It's going to show India's dedication as well and how it has managed. It will be able to successfully launch the Chandriyan 3 and it will also help us in future for our future lunar missions. I'm really excited and I just hope that India successfully launches it. आप क्या कहना चाहते हो? मैं यही कहना चाहता हूँ कि मतलब यह एक और स्टेप होगा इंडिया में Space Program के एडवांस्मेंट में और वो सोचके अच्छा लगता है कि और नहीं पॉसिबिलिटीज हमको दिखेंगी और जो मिस्ट्रीज हैं Space के हमको और उसके बारे में पता चलेगा तो वो सोचके गर्व चंद्रयान 3 नू सफ़र लॉंचिंग थाए तैना माटे तेवो प्रात्ना करी रहा चे अने बपोर अटी वागे तानू लॉंच थावानू चे अटले तैने लेने काउंटडाउन चे ते शरू थाई गयो चे इस रोना तमाम जे कहवाई के वैग्नानी को माँ एक अलगज उत्सा हसे एकसाइटमेंट हसे परन्तू भारतनी जनता चे ते लोको पन आज वाँ माटे खुबज एकसाइटेड जू आमड़ी रही जी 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 आभार हार्दी आपने